हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel HSE tips में स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपसे बात करेंगे LOTO सिस्टम के बारे में। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे LOTO क्या है, Hazardous एनर्जी स्रोत कौन-कौन से हैं जहां पे हम LOTO का यूज करते हैं। फिर हम बात करेंगे कि ये जो LOTO होता है वो कौन लगाता है। देन आफ्टर हम बात करेंगे जो LOTO का सिस्टम का जो आपका सिक्स स्टेप होता है कौन-कौन से हैं, एक एक स्टेप के बारे में हम स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले जानेंगे व्हाट इज LOTO. LOTO को Lockout_Tagout बोला जाता है। यह एक सेफ्टी प्रोसीजर है जिसका उपयोग खतरनाक स्रोतों के साथ कार्य करने में किया जाता है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि खतरनाक स्रोत ठीक से बंद है और मेंटेनेंस और रिपेयर वर्क पूरा करने से पहले यह फिर से शुरू करने में सक्षम नहीं है। देखिए, सिंपल भाषा में बोले तो Lockout एंड टैग आउट एक प्रकार का लॉक और टैग है जो क्या करता है कि जो Hazardous एनर्जी होता है वहाँ पे हम उसको बंद करके एक लॉक का प्रयोग करते हैं तथा साथ ही डू नॉट ऑपरेट का एक टैग का भी यूज करते हैं ताकि दूसरा कोई व्यक्ति उसको ऑपरेट ना कर सके। ओके, अब हम बात करेंगे कुछ सोर्सेज ऑफ Hazardous एनर्जी के बारे में जहाँ पे LOTO का यूज किया जाता है, that means lockout tagout का यूज किया जाता है। कि सब लोग बोलता है कि जो LOTO है केवल इलेक्ट्रिकल वर्क के लिए है। अधिकतर लोगों को यही जानकारी होता है कि LOTO का उपयोग केवल इलेक्ट्रिकल वर्क के लिए ही किया जाता है, जबकि और भी बहुत सारे Hazardous स्रोत होते हैं जैसे कि इलेक्ट्रिकल हो गया, Mechanical हो गया, Steam हो गया, Pnematic हो गया, गैस लाइन हो गया, कोई Hydrolic सिस्टम है, Water लाइन भी हो सकता है, Chemical भी हो सकता है या कूलेंट भी हो सकता है। तो ये कुछ सोर्सेस ऑफ Hazardous एनर्जी हैं। आइए बात करते हैं एक एक के बारे में कि क्यों हम इनमें LOTO का उपयोग करते हैं। जैसे कि आपका इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है, आपने कई बार देखा होगा ऐसे केसेस होता है कि कोई भी व्यक्ति इलेक्ट्रिक के साथ कार्य कर रहा था, किसी ने आके पावर ऑन कर दिया तो उस व्यक्ति की डेथ हो गई। ऐसे बहुत सारे केसेस आपको भी सुनने को मिले होंगे। तो जब भी हम इलेक्ट्रिकल के साथ कार्य करने का है तो हम क्या करते हैं कि LOTO का यूज करते हैं और जो भी आपका डीबी होता है या फिर पैनल होता है उसको लॉक करके चाबी अपने पास रख के फिर कार्य करने आदमी जाता है। ओके, तो इस स्थिति में क्या होता है कि दूसरा कोई व्यक्ति उसको ऑपरेट नहीं कर सकता है। नेक्स्ट है आपका Mechanical Parts. Mechanical Parts में भी आपने सुना होगा कि कोई व्यक्ति कार्य कर रहा है, किसी ने बटन दबा दिया, मशीन चालू हो गया और व्यक्ति उसमें कुचला गया या फिर ट्रिप्ड हो गया, ऐसा बहुत सारे केस आपने सुना होगा। ओके, तो इसलिए यहाँ पे भी LOTO का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है आपका Steam.
Steam की जैसे कोई लाइन है, ठीक है, कोई वाल्व है, किसी ने मान लीजिए कि आपको उसमें करने, काम करने का है, तो Steam से भी बहुत सारी मशीनें चलती हैं। तो अगर आप किसी मशीन के साथ कार्य कर रहे हैं, हो सकता है वो Steam से चल रहा है, किसी ने जाके Steam का वाल्व ओपन कर दिया, तो यहाँ पे भी इसलिए LOTO सिस्टम का उपयोग किया जाता है। Pnematic का भी देखिए, Pnematic एक प्रेशराइज्ड होता है, जाहिर सी बात है प्रेशर से भी बहुत सारी मशीनें चलती हैं। तो हो सकता है आप किसी मशीन के साथ कार्य कर रहे हैं, वो प्रेशराइज Pnematic से आपका चल रही हो, किसी ने Pnematic एयर को ऑन कर दिया, मशीन चालू हो जाएगा, फिर उसमें व्यक्ति में भी ट्रिप्ट हो सकता है, कुचला सकता है, कुछ भी हो सकता है ना। ओके, नेक्स्ट है आपका गैस। गैस भी हो सकता है, मान लीजिए कोई गैस हो गया, नेचुरल गैस भी हो सकता है, एलपीजी हो गया, पीएनजी हो गया। Suppose that gas, gases area है, ठीक है, पाइपलाइन है, आपको उधर काम कर रहे हैं, हो सकता है किसी ने उस लाइन को ऑन कर दिया, आप वहाँ पे कार्य कर रहे हैं, कोई स्पार्क जनरेट हुआ और फायर हो गया, फायर हो गया तो फिर उसमें आदमी मारा जाएगा। तो इसलिए जब भी अपने को गैस लाइन के साथ भी कार्य करने का है तो वहाँ पे भी LOTO सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है आपका Hydrolic सिस्टम। आजकल देख ही रहे हैं आप लोग, बहुत सारी मशीनें Hydrolic सिस्टम पे ही हैं। तो आप अगर उधर में कार्य कर रहे हैं, अगर कहीं से उसका Hydrolic बटन है तो किसी ने प्रेस कर दिया, इसलिए इससे बचने के लिए अपने को वहाँ पे भी LOTO का उपयोग करना चाहिए। नेक्स्ट है आपका Water लाइन। सपोज डेट मान लीजिए कि आप किसी Water लाइन के साथ कार्य कर रहे हैं, Water से भी तो मशीनें ऑपरेट होती हैं ना, तो वहाँ पे भी हो सकता है किसी ने Water लाइन को चालू कर दिया, फिर से वही कार्य, मशीन चालू हो गया, आप उसमें फिर से फंस गए। ओके, नेक्स्ट है आपका Chemical और कूलेंट। सपोज डेट आप समझ ही रहे हैं कि Chemical भी एक प्रकार का बहुत ही खतरनाक होता है। आप वहाँ पे कार्य कर रहे हैं, आपके शरीर पे Chemical आ गया तो फिर आपको बर्न हो सकती है, में भी बहुत सारा प्रॉब्लम होता है, इचिंग भी होता है Chemical से, तो ये सारे केसेस उत्पन्न हो जाएंगे। तो इसलिए जब भी हम Chemical या कूलेंट के साथ भी कार्य कर रहे हैं तो अपने को यहाँ पे Lockout tagout का उपयोग करने का है। ये कुछ सोर्सेस ऑफ Hazardous energy थे जो कि हमारे लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकते हैं जब भी हम इनके साथ कार्य कर रहे हैं। अब हम बात करेंगे जो आपका LOTO होता है वो कौन लगाता है, आइए जानते हैं। देखिए, ये जो Lockout tagout होता है, हर एक कंपनी में एक ऑथोराइज पर्सन होता है जो कि इस लॉक को लगाता है। ओके, ये जो LOTO होता है ये ऑपरेशन डिपार्टमेंट के लोग को ही ऑथोराइज दिया जाता है जो कि इस LOTO का यूज करते हैं। इसमें एक चीज़ देखना होता है, ये बार बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि ऑथोराइज पर्सन क्या है और अफेक्टेड एम्प्लॉय क्या होता है। तो इन दोनों में अंतर जब भी आप इंटरव्यू में जाएंगे तो वहाँ पे पूछता है। तो ऑथोराइज पर्सन वो होता है जो कि LOTO को अप्लाई करता है, जबकि अफेक्टेड पर्सन वो होता है कि जो उस कार्य से अफेक्ट हो सकता है, जैसे कि आपका वर्कर हो सकता है, Supervisor हो सकता है, या फिर वो कंपनी में जो भी व्यक्ति है वो उससे अफेक्ट हो सकते हैं। ओके, तो इस चीज़ को इंश्योर करना होता है। जो आपका LOTO होता है, जब भी व्यक्ति कार्य करने जाता है तो उसका चाबी अपने साथ लेके जाएगा, या फिर एक स्टेशन होता है वहाँ पे चाबी को रखा जाता है। अब हम बात करेंगे Lockout tagout के स्टेप्स के बारे में कि आखिर इसके कैसे हम यूज करते हैं, क्या-क्या चेक करना पड़ता है, क्या-क्या स्टेप्स हैं, आइए जानते हैं। फर्स्ट है आपका प्रिपरेशन।
प्रिपरेशन में क्या होता है कि जब भी अपने को किसी Hazardous एनर्जी के साथ कार्य करने का है तो हम एक प्लानिंग करते हैं, पूरी जानकारी को इकट्ठा करते हैं कि कहाँ कहाँ से इसका स्रोत है, किस किस पॉइंट पे अपने को LOTO का यूज करने का है, ये सारी जानकारी का हम एक प्रिपरेशन करते हैं। ओके, नेक्स्ट है आपका सेकंड स्टेप शटडाउन। अब हमने प्लानिंग कर लिया तो अब अपने को उस मशीन को बंद करने का है, तो बंद करने से पहले हम एक इसके लिए भी एक प्लानिंग करेंगे, पूरे टीम को भाई जानकारी देंगे कि आपका जो भी काम है आप उस काम को निपटा लीजिए, हम एक इस ड्यूरेशन से लेकर इस ड्यूरेशन तक हम इस प्लांट को या फिर इस मशीन को बंद करने वाले हैं, ठीक है। ओके, देन आफ्टर आता है आइसोलेशन। आइसोलेशन में क्या होता है कि जब भी अपने को कार्य करने का है, अब हमको तो कार्य करना है, हमने प्लानिंग कर लिया, मशीन बंद कर लिया, यानी शटडाउन भी हो गया, तो अब आइसोलेशन, आइसोलेशन में जो भी हमारा Hazardous एनर्जी है उस पार्ट को अपने को अलग कर देने का है। जैसे कि एमसीबी है, एमसीबी ड्रॉप कर दिया, कोई वाल्व है, वाल्व को क्लोज कर दिया, ठीक है, पूरा हमने आइसोलेट कर दिया, अब एनर्जी हमारे पास नहीं आ रहा है। नेक्स्ट आता है आपका Lockout_Tagout। अब उसके बाद से हम वहाँ पे लॉक का उपयोग करके टैग का उपयोग करते हैं। देखिए जो भी आपका लॉक आता है ना, मान लीजिए कोई वाल्व है, कोई, कोई एमसीबी का बॉक्स है, तो इन डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के लॉक आते हैं, उस हिसाब से ही आते हैं जो कि उसमें यूज किया जा सकता है। बहुत सारे लॉक आते हैं जैसे कि आपने देखा होगा, तो उसका यूज करते हैं, ठीक है। अब लॉकआउट भी हो गया, टैग आउट हो गया। देन आफ्टर अब हम चेक करते हैं उसमें जो हमारा एनर्जी है, मे बी कहीं कुछ रह तो नहीं गया है। मान लीजिए जब हम काम करने जा रहे हैं तो भाई जाहिर सी बात है चेक करना पड़ेगा, अन्यथा कुछ है उधर हम जाएंगे उसके हम शिकार हो जाएंगे। तो अब उस एनर्जी को चेक करेंगे कि उसमें कुछ है तो नहीं ना। एंड द लास्ट स्टेप है आपका आइसोलेशन वेरिफिकेशन। जो भी हमने वाल्व को क्लोज किया, जो भी हमने एमसीबी बॉक्स को ड्रॉप किया, जो भी एमसीबी को गिराया, मे बी कहीं से कुछ छूट तो नहीं गया है, इसको अपने को वेरीफाई करना पड़ेगा ना कि हम अब एंट्री करने जा रहे हैं, काम करने जा रहे हैं, तो एक बार उसको रीचेक किया जाता है पूरा प्लानिंग को जो हमने प्रिपेयरिंग किया, शट डाउन किया, आइसोलेशन किया, Lockout_Tagout किया, हमने एनर्जी को चेक किया, इसमें कुछ डिफॉल्ट तो नहीं है, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, तो इन चीज़ों को ही इसमें वेरिफिकेशन किया जाता है। ओके, तो ये कुछ स्टेप्स थे, सिक्स स्टेप थे जो कि हम जब भी Lockout_Tagout का उपयोग करते हैं इसको फॉलो करके हम अपने कार्य को सेफली कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने अपने सारे इंडेक्स को यहाँ पे कवर किया। लास्ट में मैं फिर से वही कहूँगा जो हमेशा कहता हूँ, अपनी सुरक्षा की तुम खुद एक चाबी हो, अपनी सुरक्षा की तुम खुद एक चाबी हो, लगा लो मौत के दरवाजे पे इसे अगर ज़िंदगी प्यारी हो। मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपके लिए यूजफुल था। तो कैसा रहा यह वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही हमारे साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने टीम का ख्याल रखें। धन्यवाद।